तो सुप्रीम कोट ने सोशल मीडिया की निगरानी को कि इस सरकार के फैसले को लेकर तल्क टिपड़ी किया है और पूछा है कि क्या सरकार लोगों के वाटसप मेसेज पर नजर रखना चाहती है और यही है आज का केस आफ दे लेकर उसे पर डालते हैं कुछ और खबरों पर नजर सुप्रीम कोट में आयुदा विवाद पर सुनवाई के दौरान श्रीया वकबोर्ड ने कहा कि मजजिद इसलाम हिसा नहीं है श्रीया वकबोर्ड ने कहा है कि हम इस देश में सोहार्द, एकता, खंड़ता और श्रांती के लिए श्रांती और अध्या के विवादी जमीन पर मुसल्मानों का इसा राम मंदर को देने के लिए राजी हैं और इस पर सुन्री वकबोर्ड के वकिल राजी धवन ने कहा है कि श्रीया वकबोर्ड वो दान कर रहा है जो उसके पास है ही नहीं अयोध्या मामले पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोट में आज यूपी श्रीया वकबोर्ड ने एक बार फिर तावा किया कि संपक्ति शियाओं की है और वो हाई कोट से मिले एक तियाई हिस्से को हिंदू को सौपना चाते हैं हलाकि कोट ने इस पर कोई कपड़ी नहीं की शिया वकबोर्ड ने साफ कहा कि बाबरी मस्जद का संगरक्षा के एक शिया था इसलिए सुन्नी वकबोर्ड या कोई और भारत में मसल्मानों का प्रतिनिती नहीं है वहीं सुन्नी वकबोर्ड की तरफ से कहा गया कि 1946 में ये फैसला हो गया कि जमीन पर मालिकाना हक सुन्नी वकबोर्ड का है शिया वक्फबोर्ड ने 2017-1946 के फैसले को चनौती दी है इस मामले में शिया वक्फबोर्ड का कोई लोकस नहीं है सुनी वक्फबोर्ड के वकील राजीव धवन ने कहा कि शिया वक्फबोर्ड बोदान कर रहा है जो उसके पास है ही नहीं राजीव धवर ने एक बार फिर इसलाम में मस्जद की अनिवारता का सवाल समिधान पीट को सौपने की वांग की उन्हों ने कहा कि मस्जद भले ही गिरा दी गई हो लेकिन इबादत का अधिकार पर करार है राजीव धवर ने कहा कि जैसे बामियान बुद्ध की मूर्टी को तालिबान ने गिराया वैसे ही बाबरी मस्जद को हिंदु तालिबान ने गिराया दवर ने ये भी कहा कि यूपी सरकार या केनर किसी पक्ष के समर्थन में जलील नहीं रख सकते क्योंकि दोनों अपने पैतानिक ताइस्टों से बंदे है मामले पर एगली सुनवाई अब 20 जुलाई को होगी राकेश सिंग एपी एन दिल्ली उर्बात सुननदा पुषकर मौत मामले के जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने स्वामी की आचका करने प्टारा का सुनवाई बंद करदी है और इस दुरां सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पलिस इस मामले में चार्शित दाखिल کر चुकी है और कोट संग्यान ले चुका है इसलिए अब मामले में सुनवाई की जरूरत नहीं है वरुक हेंद्री मंत्री और कांगेस नेता शुषी थरूर की पत्नी सुननदा पुष्कर की मौत की ज्वाँच साइटी से कराने की मांग को लेकर बीजेपी नेता सुपर्मिन सौमी ने सुपरीम कोट में याचिका दाखिल की थी सौमी ने दिल्ली हाई कोट के फैसले को सुपरीम कोट में चुनौती दी दिल्ल लिए हाई कोट ने सौामी की याच्चिका को खारिज कर दी थी और कोट ने बीजेपी नेता सुपर्वियम स्वामी से कहा था कि पहले इस केस में वो कोट को संतुष्ट करें कि याच्चिका सुनवाई यूग्य है सुप्रीम कोट ने अप राधिक मामलों में स्पीडी ट्रायल ना होने की वएसे लंबे समय तक अब आरोपियों को जेल में रहने के मामले पर खुद संग्यान लिया है कोट ने मामले में अटाउनी जनरल केके वेडू गोपाल को कोट की सहायता करने के लिए कहा है सुप्रीम कोट ने दो जज़ों की तरफ से फरीदाबाद जेल में मौाइना करने के बाद दी गई एक रिपोर्ट को देखने के बाद कोट ने मामले का संग्यान लिया इस रिपोर्ट में मुकद्मों के लंबे चलने के वए से सालों तक जेल में बंद कैदियों के जिक्र करते हुए स्पीडी ट्रायल की बेवस्ता लागू करने और कोट का इंट्फरास्ट्रक्चर विक्सित करने की बात कही गई है इससे पहले 10 अक्टूबर 2017 को विचाराधिन कैदियों के मामले के सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोट ने महराश्ट उतरपदेश मदपदेश सरकार के इस बात के लिए आलशना की थी कि वो उन विचाराधिन कैदियों को भी जेल से रिहा नहीं कर रहे हैं जो जेल से चूटने के योग्या है आज सुप्रीम कोट ने का है कि वो जेल और अदालतों की इस्तिती पर विस्तित सुनवाई करेगा वो कदमे की सुनवाई और नप्टारे में देरी के चलते विचाराधिन कैदियों का जेल में बंद रहना गलत है और अगली खबर सुप्रीम कोट से उत्तर प्रदेश के करीब पचास हजार अपर प्राइमरी स्रक्षकों को बड़ी रहत मिली है सुप्रीम कोट ने इलावा धाई कोट के आदेश पर यताई स्तिव बनाया रखने का आदेश दिया है सुप्रीम कोट ने उत्तर प्रदेश तरकार से चार हफते में जवाब मांगा है 2012 से 2018 के बीच नियुक्त तकरीबं पचास हजार श्रक्षकों की नौकरी पर संकट के बादल मंड़ा रहे है 30 माई को इलावा धाई कोट ने अपने आदेश में कहा है कि जन श्रक्षकों के बी-एट, बी-टी-सी या का परड़ाम उनके टी-एटी के परड़ाम के बाद आया है, उनकी नियुक्ती रद कर दी जाए इस आदेश के खिलाब स्रक्षकों ने सुप्रीम कोट में अरजी दायर की है इलावा धाई कोट के आदेश के बाद अब इन श्रक्षकों कोई को नौकरी से नहीं निकाला गया है और इस लिहाज से यथा स्तिती बनाये रखने का सुप्रीम कोट का आज का आदेश इनके लिए फौरी तोर पर रहात है और इस मामले पर या चुका करता है कि वकील से बात की राकेश मिश्रा ने और देखिए क्या कुछ बात की हमारे समाधाता ने प्रदेश के अपर प्राइमरी सिक्षकों को सुप्रीम कोट से बड़ी रहत मिली है सुप्रीम कोट ने इलहाबाद हाई कोट के फैसले पे यथा इस्तिती बरकारा रखने का निर्देश दिया है हमारे साथ जो टीचर से उनके वकीर राकेश मिस्रा जी आई ये बात करते है सर शॉर्ट में जाना चाहेंगे कि सुप्रीम कोट ने आप आप लोगों की जो अपील थी वो क्या थी अलाबाद हाई कोट ने एक डिसीशन दिया एक टीचर बनने के लिए कौलिफिकेशन होती है टीटी इस देश में पहले से यूडी सी नेट चला रही है एससेस्टन प्रोफेसर बनने के लिए उसी के तरज पे टीटी टीचर से लिजिबिल्टी टेस्ट आया जिसको क्वालिफाई करने के बाद ही आप कहीं भी टीचर बन सकते हैं प्राइमरी लेबल पर वन तो फाइव और शिक्स तो एट अब इसके लिए एक साथ में ट्रेनिंग भी होनी चाहिए आईदर बीएड और बीटी सी कोट ने कहा कि जिस दिन आप टीटी क्वालिफाई करते हैं उसका रिजल्ट आता है उससे पहले आपका बीएड या बीटी सी का रिजल्ट आ जाना चाहिए और यह इंटर्पडेशन दिया जो रिजल्टरी अथर्टी है एंसी टीए नैशनल काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन उसने अपने पैरा फाइव में कहा गाइड लाइन के कि कौन लोग एक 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 साम दे सकते हैं तो उनका जो पास हो बीएड या बीटी सी या परसन हो परसुइंग बीएड और बीटी सी तो इसी परसुइंग वर्ड का इंटर्पडेशन दिया पर्टी परसुइंग का मतलब होता है कि बहुत लंबे गोल को एची को फॉलो करना फॉलो पर मतलब परसुटिंग लॉंग टम गोल और कोर्ट ने एक दिन का भी टाइम नहीं दि परसुष्ट नहीं एंसलिए मै уж 7a मों फाइव तू इंटर्पडेशन है कोई अंतर ही नहीं नहीं रह गया है इसलिए इस आफह मैटर को स्कॉर्ड को सिट्रीय करना जरूरी है और साब में जितनी भी गोईन्मेंट एजिंसी जिनंसिएं और साफ में सीटिय्म और सेंटर सब को नोटिस कर दिया दस्ती नोटिस भी किया है चार अपते बाद मैटर फिर आएगा तो साब तोर पे सुप्रिम कोट ने एक महत्पूर्ण आदेश दिया है और इलहाबाध हाई कोट के उस फैसले पे यथा इस्तिती बरकरार रखने का निर्देश दिया है जिसमें इलहा दिया जा तो कहा जा सकता है कि इन सी शिकों को सुप्रीम कोट से बड़ी रहात मिली है कैमरा परसन संदीब के साथ राकेश एपियन दिल्ली और सहरा से भी विवाध के मामले में वंबर्य आए कोट के आदिकारी का ओफिशिल लिक्विडेटर ने सुप्रीम कोट को ज़ानकारी दी ग्रूप की MB वैली संपत्यों की निलामी की प्रक्रियार रोक दी गई है क्योंकि निलामी के नोटिस के जवाब में किसी संभावित खरीदार से जवाब नहीं मिला। ये सूचित करने पर कि सहारा समू पहले ही नियुआक में अपना होटिल बेच चुका है पीच ने कमपनी से कहा कि इसका विवरण और पैसो के उपयोग के विवरण के साथ एक हलफ नामा दाखिल किया जाए। रही रात बरकरार रखिया और कमपनी से इंकम टैक्स डिपार्टमेंट के इस आरोप पर जवाब देने के लिए कहा है जिसमें इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा है कि कमपनी टैक्स नहीं जमा कर रही है। सुप्रिम कोट ने कमपनी को कहा है कि इस मामले में इंकम टेक्स भी भागने भी अर्जी दाखिल की है और टोल कमपनी उसकी अर्जी पर जवाब दाखिल करें इंकम टेक्स ने कहा है कि कमपनी टेक्स नहीं दे रही है जबकि उसके उपर टेक्स पकाया है वहीं कमपनी ने कहा है कि कोट के आदेश के बाद हम टोल वसूल नहीं कर पा रहे हैं पिशली सुनवाई के दौरान भी कमपनी की तरफ से कहा गया था कि मामले की सुनवाई जल्द की जाए क्यूंकि मामले के लंबित होने से कमपनी का हैद प्रभावित हो रहा है। कमपनी की ओर से कहा गया था कि उसे रोजाना 50 लाख रुपे का नुकसान हो रहा है। इलहबाद हाई कोट ने टोल को रद कर दिया था और इसे लेकर नॉड़ा टोल बिज कमपनी ने सुप्रिम कोट में हाई कोट के आदेश को चुनौती दी थी। सुप्रिम कोट ने है कोट के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था और सीए जी को कमपनी के खातों की जांच कर रिपोर्ट दाखिल करने को कहा था सीए जी ने जांच के बाद सील बंद रिपोर्ट सौंप दी थी सुप्रिम कोट ने आदेश दिया था कि सीएजी बताए कि टोल बनाने में कितना खर्च आया और कमपनी अब तक कितना टोल बसूल चुकी है अब सुप्रिम कोट 21 अगस्त को मामले की सुनवाई करेगा राकेश सिंग एपी एन दिल्ली और सुप्रिम कोट में कुवयत में फसे भारतिय कामगारों को वापस लाने के मामले पर सुनवाई हुई सुप्रिम कोट में किन सरकार ने अपना जवाब दाखिल करने के लिए 6 हफते का समय मांगा है गोलकुंडा तेलंगाना के रहने वाली नोहेरा शेख ने सुप्रीम कोर्ट में जनीती याचका दाकिल की है याचका में कहा गया कि करीब 3500 भारतिय कामगार कुएट में फसे हैं जिनके पास पैसा और संसाधन नहीं है उनके सित्थी बहुत खराब है याचका में मांग की गए कि केंद सरकार को निर्देश दिया जाए कि वो उन लोगों को आर्थिक मदद पहुचाए और उन्हें वापस लाने का प्रबंध करे अर्देश के तमाम अदालतों की बात करें तो वहां जजों की भारी कमी है हाई कोर्ट की ही अगर बात करें तो 24 हाई कोर्ट में जजों के कुल 1089 पद हैं और इनमें से 1 जुलाई 2018 तक 411 यानी करीब 40 फिसदी पद खाली ही थे अब कानून मंत्राले ने देश के 23 हाई कोर्ट में जजों के तौर पर निक्ती के लिए 69 नामों को हरी जन्डे दिखाते हुए सुप्रीम कोर्ट कॉलिजियम को भीज आ है कानून मंत्राले ने इस बार हाई कोर्ट कोलेजियम से अपने पास आये 79 उमीदवारों के बारे में इंटेलिजन्स बीरो से रिपोर्ट लेने के बाद उन्हें आगे भीज दिया है पिशली मिसालों को देखा जाए तो हाई कोर्ट कॉलेजियम से नामित किये गए 40 फीसदी उमीदवारों को सुप्रेम कोर्ट कॉलेजियम खारिश कर देता है तैपरक्रिया के अनुसार हाई कोर्ट कॉलेजियम जजज बनने लाइक उमीदवारों की छटनी करते हुए अपने अपने यहां से कानून मंत्राले को सूची भेशते हैं जहां से उन्हें अंतिम निर्नाई के लिए सुप्रिम कोर्ट कॉलेजियम को भेश दिया जाता है और दे जवारला नहरी उनिवरस्टी से ऑक्टूबर 2016 में लापता हुए चातर नजीब एहमद के बारे में सीबियाई कोई सुराग नहीं लगा सकी है जांच शुरू करने के एक साल से जाद समय बीतने के बाद सीबियाई ने दिल्ले आई कोर्ट में नियामूर्थी एस मुर्ली धरन बाद नियामूर्थी आर एस महता के समक्ष जांच रिपोर्ट पे उश्की सीबियाई ने काया कि अब तक ऐसा कोई सुबूत नहीं मिला है जिससे ये माना जा सके कोई अपराद हुआ है यहां तक कि संदिक दे नौ शात्रों के इखलाब भी कोई साच सामने नहीं आया है जिसके आदार पर उने के रब्तार किया जा सके इसलिए क्लोजर रिपोर्ट दाकिल करने पर गंभीरता से विचार किया जा रहा है हाला कि जाच अजिसी ने भी कहा है कि क्लोजर रिपोर्ट दाकिल करने पर अंतिम फैसला लेने से पहले कुछ अन्य पहलूँ पर भी जाच की जा रही है सुनवाई के दौरान नजीब कीमा पातिमा नफीस के वकील कौनिल कौनसालवे ने अदालत में कहा है कि एफायार में अठारा संदेज विचात्रो का नाम है और अब चर्चा आज के केस आफ दे डे की सोशल मीडिया पर किंद की निगरानी का मुद्दा गरमाता नजर आ रहा है सुप्रिम कोट ने सोशल मीडिया की निगरानी के किंदर सरकार के फैसले को चनोती देने वाली त्रिणमूल कॉंग्रिस विधायक महुआ मोहितरा की याचका पर किंदर सरकार को नोटिस जारी किया है कोट ने अटाउनी जर्नल को इस मामले में मदद करने को कहा है सुचना यहां पर सरण मंतरा लेके आनलाइन डाटा की मोनिटरिंग के लिए सोशल मीडिया कम्मूनिकेशन हब के गठन के फैसले पर सुप्रिम कोट ने कड़ी टिपनी करते हुए कहा है कि ये एक सर्विलन्स स्टेट बनाने जैसी स्थिती है क्या सरकार लोगों के वर्ड सेप मेसिज पर नज़र रखना चाहती है मुखे नए अधिश जस्टिस दीपक मिश्रा और जस्टिस एम खानविलकर और डिवाई चंडर चूड की पीठ ने केंदर सरकार को दो सब तहा के भीतर जवाब देने को कहा है और अटॉनी जनरल केके वेनु गोपाल को कहा कि इस मामले में वो अधालत की मदद करें टीमसी विधायक महुआ मोहितरा ने याचिका में कहा है कि सोशल मीडिया की निगरानी के लिए केंदर ये कदम उठा रहा है इसके बाद ट्वीटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, वो इमेल में मौझूद हर टेटा तक केंदर की पहुँच हो जाएगी केंदर सरकार का ये कदम नीशता के अथिकार का सरासर उलंगन है उन्होंने कहा कि इससे हर ब्रक्ति की नीजी जानकारी को भी सरकार खंगाल सकेगी इसमें जिलस्तर तक सरकार डेटा को खंगाल सकेगी, इसे रोका जाना चाहिए सुप्रीम कोट ने नोटिस इशू किया है केंदर सरकार को और अटर्नी जेनरल को दो हफते में जवाब देने के लिए पेटिशन जो हमने फाइल की थी वो मिनिस्ट्र इफ इंफिमेशन ब्रॉड कास्टिंग ने एक टेंडर निकाला है उसमें उन्होंने टेक्नालोजी सर्विसिस प्रोवाइड करने के लिए एक टेंडर मांगा है और जो भी एजिंसी जो अपॉइंट करेंगे उसको एक सोशल मीडिया कम्यूनिकेशन हब सेट अप करना है हाल में केंद्रे मंतराले के तहट काम करने वाले पियस यू ब्रॉडकास्ट कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड ने एक टेंडर जारी किया है इसमें एक सॉफ्टवेर की आपूर्ती के लिए निवीदा मांगी गई है सरकार इसके तहर सोशल मीडिया के माध्यम से सुचनाओ को एक अतर करेगी और देखेगी कि सरकारी यूजनाओ पर लोगों का क्या रुक है सरकार का तर्क है कि इस से उसे असली फीड़बेक मिलेगा और फिर वो यूजनाओ में तब्दिली करके उन्हें और ज्यादा जनुपयोगी बनाने का काम कर सकेगी याचिका करता की ओर से कहा गया कि सरकार ने जो टेंडर मंगवाए हैं वो 20 अगस्त को खोले जाएंगे इस पर कोट ने कहा कि वो 20 अगस्त को टेंडर खोलने से पहले तीन अगस्त को मामले पर सुनवाई करेगा राकेश सिंग एपी एन दिल्ली राकेश हमारे सवायता हमारे साथ जोड़गे हैं राकेश जिस तरह से सोशल मीडिया पर नजर रखने की बात सामने आ रही है और इसे निज़्टा के हनन की बात कोट की तरफ से कही गया और क्या महत्वपोर्ण बिंदो इसमें है जिसको लेकर विरोध और इस तरह की बात सामने आई है अरविन पहले ये समझना होगा आखिरकार जो हब सोशल मीडिया कम्मिनिकेशन हब बनाने की बात की जा रही है उसका कारण क्या है सरकार का तर्क यही है जो सरकार की योजनाएं हैं उनको कैसे और आम लोगों तक पहुँचाया जाए यानि की उसमें पढ़िया क्या है उसको देखकर के सरकार सरकार का तर्क यही है कि हम योजनाओं को सुचारे उखरूप से आम लोगों तक पहुँचाने की कोर्सिस करेंगे इससे जिले अस्तर के जो भी मेडिया की लोग हैं वो उनसे ये सुचना है ली जाएंगी एकर्षित की जाएंगी कि सोचल मेडिया पे सरकार के खिलास में या फिर उसके फेवर में क्या चल रहा है ये तमाम चीजे हैं लेकिन जो याच का करता है कि एमसी की उठायक हैं मुईत्रा ह उन्होंने उनका ये साफ तर पे कहना है कि दिखिए जिस तरीके से सरकार की मंसा है यानि कि सरकार की मंसा पे ही सवाल उठाया है उनका तर्क ये है कि इसके पीछे सरकार का ये मक्सद है कि सोचल मेडिया क्या है फेस्बूक हो इंस्टाग्राम हो वाटसैप हो सब की निगर करते हैं उनकी पूरी सुचनाएं एकत्रित करने के सेवर में हैं एक इक लोगों की जानकारी वो एक अच्छा करना चाहती है लिहाजा यह निजिता का अजिए बिल्कुल राकेश निजिता के हनन की बात यहां पर काई जा रहे है वैसे सरकार इसे यह कहते हुए आप इस पर इसको आगे बढ़ाना चाहरे हैं कि इसके जरीये वो सरकारी योजिनाओं को और बहतर तरीके से लागो कर सकेंगे तो बहुत बहुत शूपरिया आपका इसे जनकारी और बाचित के लिए देखना होगा किसे किस से आगे बढ़ाए जाता है तो एक उर भारत सरकार पर सोश पर फेस्बूक का कमपनी को आदेश दिया कि ये मित बेटी का अगाउंट को लॉग इन कर पाने के अजाज़त उसकी मा को दी जाए इस वसले से साफ हो गया है कि अगर नावालिक अकाउंट होलडर की मिर्ती हो जाती है तो उसके अकाउंट का उत्राधिकारी मातापिता को मि सकता है और दुटरा कहन्ड हाई कोड की बात करें तो तर्फध्रा कहन्ड हाई कोड की ने का है कि यो किता पूरी करने वाला किसी भी जाती outta व्यक्ति मंदर का पुजारी बन सकता है, मंदर में नियुक्त उची जाती का कोई पुजारी अनुसुचित जाती या जन जाती के किसी भक्त को पूजा करने से नहीं रोक सकता नहीं मुर्ती राजी उस्च्वर्मा की अदालत ने या आदेश अनुस्टी जाती और जनजातीयों के विक्तियों के मंदिरों के में जाने और धार्मी गतिविदियों के अधिकारों से संबंदित एक याजका पर सुनवाई के दोरान दिये और चतिस गड़ के चानकमार टाइगर रिजर्ब में वहाँ पर प्रदानमंतरी आवासी उजना के तैत प्रस्तावित 621 आवासों के नर्मार पर चतिस गड़ हाई कोट ने रोक लगा दी है हाई कोट ने इस शास्की अधन का दिरुपियों गोवन जीवों के वास स्थल में बड़ा व्यवधान माना है वकिनादी शर्जे कुमार त्रिपाटी वजश्टिस प्रितिंकर दिवाकर की पीठ ने राइपूर निवासी नितन सिंगवी की ओर से दाकेली जनिती आचका पर सुनवाई करते हुए ये कहा कि 2020 तक टाइगर रिज़र उक्षेतर के सभी गाउं का विस्थापन करना है और किरलाई कोट ने राइप सरकार को निर्देश दिया है कि वो एक ऐसे अथौरिटी का गठन करने के लिए नियम बनाए जो लोगों के इसलाम धर्म अपनाने को अपनी स्विक्रती दे इसाई से इसलाम धर्म अपनाने वाले एक याचका करता ने हाई कोट में एक न्यूज रिपोर्ट पेश की और इस ख़बर में वर्ष 2000 में इसाई से इसलाम धर्म अपनाने वाले एक व्यक्ति के अंतिम रंसकारल को जो है किंदर लेकर इस तरह से पैदा हुए विवाद का जिक्र है याचिका करदर ने बताए कि उस व्यक्ति ने अलाकि इसलाम धर्म अपना लिया था लेकिन उसके पास इसे थाबित करने के लिए कोई रिकार्ड नहीं था और गुजरात हाई कोट में उधरे का जी मामला दायर हुआ है इस केस में कोट को फैसला देना है कि चोरी के रुप्यों से खरीदी गई कार का मालिक कौन होगा मामला यह है कि एक व्यक्ती ने चौरी की चौरी के पैसे से उसर शक्स ने अपने बेटे को कार गिफ्ट की चार्च के दोरान पलिस ने चौर को दबोचा और कार जबत कर ली इस पर जिस शक्स ने घर से चोरी हुई थी उसने मिर्जा प्रोग्रामर के मैजस्टेट कोर्ट में मामला दायर कार का कब्जा मांगा तो कोर्ट स्रॉडनों पे फिलाल इतना है लिए खबरों का सलसला आगे भी जारी है झाल